दोस्तों आज हम इस पावरफुल टैंक के गहरे प्रवेश का संकेत कर रहे हैं मारकवा MMK4 जिसे इसराइली आर्मी द्वारा अपने वार एक्यूजेशन के लिए चुना गया है यह कई शांदार फीचर्स से भरपूर है और दुनिया के सबसे मजबूट टैंकों में से एक माना जाता है मैं आपको इस आइडियल किस्म के टैंक के बारे में और भी गहराई से बताने का प्रयास कर रहा हूँ ताकि आप इसकी रियल पावर और उप्योग को समझ सके दोस्तों 1999 में अनवेल्ड मरकावा MK4 इसराइली आर्मी का मेजर बैटल टैंक है इसके एडवांस्ट केपबिलिटीज में यह है कि टैंक 120 मिमी स्मूद बोर गन से लैस है जो 3000 मीटर तक के लक्षियों को जोडने में सक्षम है यानि हिला देने में सक्षम है विस्फोटित करने में सक्षम है मारकवा MK4 में एक AEW लेजर गाइड़ एंटी टैंक मिसाइल लॉंचर भी है जो 4000 मीटर तक के लक्षियों को विस्फोटित कर सकता है मारकवा MK4 में एक ट्रोफी सक्रिय सुरक्षा प्रनाली है जो टैंक को दुश्मनी आग से बचाने के लिए डिजाइन की गई है ट्रोफी प्रनाली दुश्मनी आग को ट्रैक करती है और फिर टैंक के खिलोने पर आग लगाती है जिससे दुश्मनी आग को इनैक्टिव किया जा सकता है मारकवा M के 4 में एक आइरन फिस्ट सक्रिय सुरक्षा प्रनाली भी है जो टैंक को दुश्मनी आग से बचाने के लिए डिजाइन की गई है आइरन फिस्ट प्रनाली दुश्मनी आग को ट्रैक करती है और फिर टैंक के खिलोने पर फ्लेयर्स फायर करती है जिससे दुश्मनी आग को भ्रमित किया जा सकता है इस वाहन की मुख्य विशेष्टाएं इस प्रकार है उसका वजन 70 टन है उसकी लंबाई 7.6 मीटर है चौडाई 3.7 मीटर है उंचाई 2.6 मीटर है क्रू 4 होते है उसका इंजन 1500 होर्स पावर डीजल इंजन होता है अधिक्तम गती 65 किलो मीटर प्रति घंटा होती है उसकी दूरी 500 किलो मीटर होती है मारकावा MK4 अपने एडवांस्ट फीचर्ज और सुरक्षा उपायों के लिए मेजर टैंकों में से एक के रूप में फेमस है जिससे यह किसी भी वार जोन के लिए तैयार है मारकावा MK4 टैंक की ताकत और टिकावपन को सुनिश्चित करने के लिए डिफरेंट माटीरियल्स और टेकनोलोजीज का उप्योग करता है टैंक की कवच में इसके माटीरियल्स जैसे की स्टील उच्च ताकत वाले स्टील और मिकसिंग माटीरियल्स शामिल है जो विभिन्न खतरों के खिलोने के रूप में मजबूत प्रोटेक्शन प्रदान करती है टैंक की अपर भाग में जॉइंट आर्मर होता है जिसमें मजबूत सुरक्षा प्रदान करने के लिए स्टील, एल्यूमिनियम, टाइटेनियम और कार्बन फाइबर को संयुक्त किया जाता है गती बढ़ाने और वजन को कम करने के लिए टैंक का निचला हिस्सा एल्यूमिनियम और प्लास्टिक मेटिरियल्स को शामिल करता है हालांकि ये स्टील या जॉइंट आर्मर की तरह मजबूत नहीं हो सकते है इसके कवच के एडिशन टैंक एक्टिव सेक्यूरिटी सिस्टम्स का उप्योग करता है जैसे की ट्रोफी और आईरन फिस्ट ये सिस्टम्स आने वाले खतरों को पहचानने और उनके खिलोने को नश्ट करने के लिए डिजाइन की गई है जो टैंक की जीवित रहने की शमता को बढ़ाती है मारकवा MK4 ने कई कॉन्फलिक्ट्स और सुलूशन्स में देखा है अक्सर दुश्मनी आग का सामना करते हुए और कंक्लूजन होकर इसका यूनिक रिकॉर्ड इसकी सत्यता और युद्ध शेत्र में फंक्शनालिटी का प्रूफ देता है मारकवा MK4 इसराइली आर्मी के लिए एक फंडमेंटल टूल्स के रूप में बनाए रहने के रूप में एक कोने का पत्थर है जो युद्ध टेकनलोजी और एक्विप्मेंट में उन्नती के लिए मान्यता प्राप्त करता रहता है तो दोस्तों ये थी मारकवा MK4 की खासियत तो इसी तरह के और वीडियो को देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें शेयर करें ताकि मैं आप के लिए और भी डिटेल पूर्ण वीडियो ला सकनी तो दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए शुक्रिया